नमस्कार, आज हम बात करेंगे नींबू के बारे में। जी हाँ, लिम्बूड़ा लिम्बूड़ा लाइलो। आजकल नींबू के बारे में बहुत सारी बातचीत चल रही है, खास करके जो इन्फेक्शन फैला है उसके कहा जा रहा है कि नाक में नींबू का रस डालना चाहिए, वो नींबू का रस डालने से चमत्कार हो जाता है। तो क्या कहता है आयुर्वेद? आयुर्वेद की संहिताओं में क्या सच में कुछ नींबू के लिए रेफरेंस आया है? क्या सच में इसका नाक में रस डालना फायदेमंद है, सेफ है? और अगर डालना भी है तो कौन सी कंडीशन में डालना चाहिए, इसके अल्टरनेटिव क्या हो सकते हैं? पूरी की पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का Oj Ayurveda में, जहां हम बात करते हैं शुद्ध आयुर्वेद के बारे में। तो भाई सही आयुर्वेद सीखना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बहुत सारे लोगों ने बोला था आप सब्सक्राइब के लिए बोलना शुरू करो, इसलिए चलो मेन टॉपिक नींबू, नींबू lemon जिसके बारे में कहा जाता है। आजकल बहुत सारे आपने व्हाट्सएप पे वीडियोस देखे होंगे, या मुझे व्हाट्सएप पे कई सारे मैसेज आए थे, कमेंट सेक्शन में भी, यूट्यूब पे आया था कि नींबू के बारे में बहुत कुछ बोला जा रहा है कि नाक में नींबू का रस डालने से जो भी कफ है वो निकल जाता है, और कफ निकल जाने से फिर सारी की सारी जो भी श्वास की प्रॉब्लम हो रही है वो ख़त्म हो जाती है, इसलिए नाक में नींबू का रस डालना शुरू कर दो। तो बहुत सारे लोगों ने शुरू कर दिया था। तो इसके बारे में आयुर्वेद क्या कहता है, क्या आयुर्वेद के संहिताओं में कोई रेफरेंस है भी, सबसे पहले वो जानते हैं। चलो सबसे पहले नींबू है, नाक में डाल रहे हैं। अब दोनों का रिलेशन क्या है? नाक में जब कोई भी दवा डाली जाती है तो उसे आयुर्वेद में नस्य कर्म कहते हैं, N A S Y A, nasya karma. फिर वो चाहे कोई भी रस हो, तेल हो, घी हो, या फिर कोई चीज़ का काढ़ा वाढ़ा बनाकर डाला जा रहा हो, या चूर्ण। आपने बचपन में देखा होगा मस्ती के लिए एक पाउडर आता था, उसको नाक में लगाते थे तो छींक आती थी, है ना। तो उस तरह की कोई भी चूर्ण। तो आयुर्वेद के शब्दों में नाक में अगर कोई भी दवा डाली जा रही है तो उसे नस्य कर्म कहेंगे। क्लियर? ठीक। अब जब हम अलग-अलग टाइप के नाक में औषधि डालने के टेक्निक अलग-अलग बीमारियों में बोली गई है, बहुत डिटेल में, हम शॉर्ट में समझने के लिए Ashtang sanghrah में चलते हैं। महर्षि वाग्भट द्वारा लिखा हुआ जो Ashtang sanghrah है उसके सूत्र स्थान में चलते हैं। तो उन्होंने नस्य कर्म के लिए नाक में औषधि के लिए एक विशेष अलग से चैप्टर ही लिखा है सूत्र स्थान में। उसमें वो तीन तरह की औषधियां बोलते हैं नाक में डालने के लिए। पहला विरेचक बोलते हैं, दूसरा ब्रह्मण बोलते हैं और तीसरा शमन बोलते हैं। मतलब तीन अलग-अलग टाइप से नाक में डालने के लिए औषधियां यूज की जा सकती हैं। अब ये विरेचक क्या होता है? तो विरेचक मतलब बोला है कि इस तरह का आप लोग नस्य तब यूज कीजिए जब आपको नाक में बहुत ज्यादा ब्लॉकेज हो, बहुत ज्यादा कफ की तकलीफ हो और कफ के कारण साइनस पूरा सिस्टम ब्लॉक ये सब हो गया हो, तो कफ से रिलेटेड उसके कारण ब्लॉकेज के कारण कई लोगों को सिर दर्द होता है, उल्टी होती है, श्वास लेने नहीं जमता। ऐसी कोई भी टेक्निक यूज करनी है तब आप विरेचक वाला नशे यूज करो। एक क्लियर।
दूसरा उन्होंने ब्राह्मण बोला है, तो ब्राह्मण वो बोलते हैं इस तरह का नस्य आप लोग तब यूज करो जब आपको वात से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, वात के कारण पैरालिसिस आ गया हो, वात के कारण स्किन काली हो रही हो, वात के कारण बाल झड़ रहे हो, ड्राई स्किन हो गई हो, काले काले दाग पड़ रहे हो, या वात के कारण कुछ भी नाक पूरी सूख जाती हो, कुछ भी वात के कारण तकलीफ है, तब आप ब्राह्मण नस्य यूज करो। और तीसरा वो बोलते हैं शमन नस्य। शमन नस्य वो बोलते हैं पित्त के लिए यूज करो, जब आपको पित्त बड़ा हो, पित्त के कारण आपको काले काले तिल आ रहे हो, पित्त के कारण झाइयां आ रही हो, पित्त के कारण बाल जा रहे हो, पित्त के कारण नाक से खून निकलने की तकलीफ होती हो, इन सारे समय पे आप शमन वाले नस्य यूज कीजिए। चलो ठीक है, तो ये समझ में आ गया तीन तरह की नाक में औषधियां प्रयोग करने के बारे में वाग्भट ऋषि Ashtang sanghrah में बोलते हैं। अब क्या क्या नाक में डालने के लिए यूज किया जा सकता है, तो उसमें आयुर्वेद में बहुत सारे ऑप्शंस आए हैं। तेल, अलग अलग तरह के तेल आए हैं, जैसे कि तिल का तेल, सरसों का तेल, अणु तेल, घी नाक में डाला जाता है। कई औषधियों के स्वरस, स्वरस मतलब जब आप किसी भी औषधि को पीसते वीसते हैं उसका जो रस निकालते हैं उसको स्वरस बोलते हैं। तो जैसे अदरक का रस निकाला और वो नाक में डाला, तो ऐसे अलग अलग टाइप के स्वरस, मूली का स्वरस, लहसुन का स्वरस, गौमूत्र, ऐसे बहुत सारी चीज़ें डालने के लिए प्रेफरेंस आया है। अब श्वास की तकलीफ है उसमें नींबू डाल सकते हैं क्या, ये सवाल। अभी तक तो हमने नस्य समझा क्योंकि नाक के लिए यूज कर रहे थे। नाक के ऊपर मैंने जो वीडियोस डाले हैं उसमें आपको बताया था कि आयुर्वेद में ऐसे श्लोक है, नासा ही सिरसो द्वारम, मतलब आपका जो सिर है उसका जो द्वार है उसे नाक कहा गया है। और ऊर्ध्व जत्रु, ऊर्ध्व जत्रु मतलब आपका ये जो क्लेविकल यहाँ की जो एक हड्डी होती है यहाँ की ये वाली कॉलर बोन, वो कॉलर बोन के ऊपर आपकी जितने भी बीमारियां होती हैं कॉलर बोन के ऊपर, जिसको जत्रु शब्द आया है ऊर्ध्व जत्रु, उसके ऊपर सभी बीमारियों में नस्य करने के लिए आयुर्वेद में बोला है। क्या अब यूज करने के लिए बहुत सारा मैसेज फैलाया जा रहा है, तो वो है नींबू। नींबू का गुण क्या है, तो आयुर्वेद में नींबू को लघु कहा गया है, हल्का बोला है, ठीक। नींबू को बहुत बार अनुष्ण कैटेगरी में बोला जाता है, ना तो ये बहुत ज्यादा गर्म है ना ठंडा है, ठीक है। और अम्ल रस, खट्टे रस का इसको नींबू को बोला गया है। अब सवाल ये उठता है कि क्या श्वास की बीमारियों में नींबू का प्रयोग करना सेफ रहेगा? श्वास की बीमारी, कास की बीमारी, कफ वफ हो रहा है, ब्लॉकेज हो रहा है या ब्रीदिंग के इश्यूज आ रहे हैं, ऐसे टाइम पे इसका रस डालना क्या सेफ होगा? तो नींबू के रस के बारे में जब एक हम रेफरेंस पढ़ते हैं, मैंने बहुत सारी संहिताएं देखी, तो राज निघंटु में एक रेफरेंस आता है। वो रेफरेंस क्या है, कास कफार्थी कंठ छर्दी हरि, ऐसे करके एक श्लोक आया है कि नींबू के बहुत सारे फायदे हैं, उसमें से एक है कास, जिनको सूखी खांसी वासी इस तरह की तकलीफ होती है। कफार्थी छर्दी अर्थात जिन लोगों को बहुत ज्यादा कफ होता है ऐसे लोग नींबू के रस का प्रयोग कर सकते हैं। तो नाक में नींबू का रस डालना क्या श्वास की बीमारी में आयुर्वेद में बोला है? तो जी हाँ, राज निघंटू में जिनको बहुत ज़्यादा कफ है उसके लिए नींबू के रस का यूज़ बोला है, बट नाक में डालने के लिए ऐसा कोई रेफरेंस नहीं आया है, उसको इंटरनली यूज़ करने के लिए रेफरेंस आए हैं। तो क्या श्वास के रोगों में नाक में रस डाल सकते हैं या नाक में दवा आयुर्वेद में डाली भी जाती है? जी हाँ, नाक में दवा डाली जाती है। चरक संहिता आप पढ़ेंगे, चरक चिकित्सा अध्याय का चैप्टर नंबर 17 पढ़ेंगे तो उसमें श्वास का खत्म करने के लिए, मतलब जो भी ब्रीदिंग इश्यूज हैं आपके या सूखी खांसी वासी जैसी जो तकलीफ है, श्वास मतलब जो ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स है, खांस मतलब जो सूखी खांसी ये सब आती है, तो उसमें नाक में अलग अलग औषधियां डालने के लिए वो रेफरेंस आया है। चैप्टर नंबर 17 के श्लोक नंबर 13वें में उन्होंने लहसुन के बारे में, गाजर के बारे में, इस तरह के रस उन्होंने नाक में डालने के लिए बोले हैं। तो सवाल ये उठता है क्या नाक में नींबू का रस डालना सेफ होगा इस टाइम पे? तो ये इसका आंसर ये है कि वो डिपेंड करेगा कंडीशन पे। नाक में नींबू का रस डाल सकते हैं कि नहीं डाल सकते, तो उसका जवाब है हाँ। ये इतना क्लियर। अब कौन डाल सकता है और इसके अगर कुछ साइड इफेक्ट होते हैं तो क्या कर सकते हैं? जैसे कि मैंने आपको पहले वीडियो में बताया, आयुर्वेद में जो नस्य कर्म का ही टेक्निक को आजकल फैलाया जा रहा है नाक में रस डालने के नाम पर। नस्य कर्म के तीन अलग अलग डिपार्टमेंट बोले हैं। नींबू का रस ये उनके लिए ज़्यादा सूटेबल होगा जिनको कफ एक्सेस में है, बहुत ज़्यादा कफ के ब्लॉकेज वॉकेज है, तो वो नाक में नींबू का रस डालने के लिए यूज़ कर सकते हैं। किसके लिए सेफ नहीं होगा? नींबू अनुष्ण है फिर भी जिनको बहुत ज़्यादा पित्त की तकलीफ है, जिनको बहुत ज़्यादा नाक से खून निकलने की तकलीफ है, नक्सीर वक्सीर, या फिर बहुत पित्त के कारण सिर दर्द होता है, हाइपरटेंशन की कुछ बीमारी हुई है, या फिर ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई रहता है, बहुत ज़्यादा हीट गर्मी लगती है, तो ऐसे टाइम पे उनको वो नींबू अवॉइड करना चाहिए। कफ के रिलेटेड डिसऑर्डर में बहुत ज़्यादा सर्दी वर्दी के कारण ब्लॉकेज है, उसको ओपन करना है, तब नींबू का रस नाक में डाल सकते हैं। कितनी मात्रा में डाला सकता है, डाला जा सकता है? तो दो ड्रॉप से लेकर आठ ड्रॉप तक, ये दो बूंद से लेकर आठ बूंद तक इसे नाक में डाला जा सकता है। दिन में एक बार सुबह के टाइम पे डाला तो भी चलेगा, ठीक है। तो नींबू का रस एज पर रेफरेंस आयुर्वेद के यूज कर सकते हैं, बट पित्त वाले हैं, गर्मी बहुत है, तब अवॉइड करना है, तो वो क्या करें? या नींबू का अल्टरनेटिव कुछ हो सकता है क्या? तो नींबू के भी कई गुना ज़्यादा सेफ ऑप्शंस हैं अगर आपको नींबू से डर लगता है। अगर प्योर कफ है, बहुत ज़्यादा कफ होता रहता है, पूरा ही ब्लॉक रहता है, ठंडी बहुत लगती है, थोड़ा भी ठंडी चीज़ें ले लिया तो प्रॉब्लम होती है, तो आपके लिए सरसों का जो तेल है वो बहुत यूजफुल रहेगा। इसके ऊपर मैंने वीडियो डालकर रखा है और उसमें आपको बताया था कि सरसों के तेल के जो गुण है वो गर्म होता है, तीक्ष्ण होता है, वो अच्छे से ब्लॉकेज ओपन करके देता है। तो जिनको बहुत ज़्यादा एक्सेस कफ है वो एज अ सेफर साइड नाक में सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। जिनको बहुत ज़्यादा सूखी नाक वाक की, सूखी खांसी आने की, या सूखी खांसी आने के साथ साथ बहुत चेस्ट पेन when होता है, रात में नाक वाक सब सूख जाता है, ऐसा तकलीफ है, तो उनके लिए जो सेफ रहेगा वो रहेगा तिल का तेल, तिल का तेल वो दो दो ड्रॉप दिन में तीन चार पाँच या छः बार तक भी डाल सकते हैं। और जिनको बहुत ज़्यादा गर्मी लगने की तकलीफ है, हाइपरटेंशन की तकलीफ है, ब्लीडिंग की कुछ हिस्ट्री रही है कि भाई कभी स्ट्रोक हुआ था, कभी बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ गई थी और नाक वाक से खून निकलने की तकलीफ हुई थी, ऐसे लोगों के लिए देसी गाय का घी या नारियल का जो तेल है वो कई गुना ज़्यादा सेफ रहेगा। नाक की दवा काम कैसे करती है, तो सिंपल सा जो ट्वेल्व क्रेनियल नर्व्स है उसमें से जो ऑल्फैक्टरी नर्व होती है जो आपकी नाक से यहाँ हाइपोथैलेमस यहाँ तक जाती है उसके द्वारा, और यहाँ पे आपका जो नेजल म्यूकोजा है मतलब नाक के यहाँ पे ही उसका बहुत अच्छे से ऑब्जॉर्प्शन होता है, इस तरह वो दवाइयाँ जाकर काम करती हैं। तो नींबू डाल सकते हैं, जी हाँ, उसके कई गुना ज़्यादा सेफ ऑप्शंस भी हैं, वो भी आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि जिन लोगों को ये सारे डाउट्स थे कि क्या श्वास रोगों में नाक के अंदर नींबू का रस वो भी डालना सेफ है कि नहीं, आयुर्वेद के हिसाब से सेफ है, फिर भी आप आपके नज़दीकी डॉक्टर से एक बार ओपिनियन ले सकते हैं। और नींबू के भी कई गुना ज़्यादा जो अल्टरनेटिव्स हैं, अगर आपको इससे डर लगता है तो भी आप उसे यूज़ कर सकते हैं। लास्ट सवाल, अगर हमें कोई तकलीफ नहीं है तो हम क्या करें? अगर आपको कोई तकलीफ नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तो आप नींबू का रस वस ये सब यूज़ करना अवॉइड कीजिए। आप सिंपल नारियल का तेल या देसी गाय का घी, और अगर वात वाले हैं तो तिल का तेल या बना बनाया आयुर्वेद का अणु तेल नाम जैसी जो औषधियाँ आती हैं वो दो दो ड्रॉप नाक में डाल सकते हैं। कैसे डालना है, बिस्तर पे लेट जाओ या कुर्सी पे बैठ के ऐसे सीधे करके नाक में वो दो दो ड्रॉप डालो, बाद में जब गले में वो तेल या रस जो भी आएगा उसको थूक दो, तो वो कई गुना ज़्यादा सेफ होगा। ये दो दो ड्रॉप वाला जो तेल घी है वो यहाँ तक कि एक साल के ऊपर के जो बच्चे हैं उन तक को भी आप दे सकते हैं, इतना सेफ है। छोटे बच्चों के नाक में डालना मुश्किल होता है तो उनको छोटे से फिंगर में डुबा के केवल लगा दिया तो भी सेफ है। तो जो स्वस्थ है उनके लिए भी ऑप्शंस दे दिए, जो बीमार है उनके लिए भी। तो नींबू के रस के बारे में जो बातें आयुर्वेद वो रेफरेंस उन्होंने पढ़ के बोला है कि नहीं पता नहीं, बट ये सेफ है, यूज़ कर सकते हैं। और क्या डाउट है, किस बारे किन चीज़ों को लेके आप आयुर्वेद के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इस चैनल को सब्सक्राइब भी किया कीजिए। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।